ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज हम सुनेंगे अश्विनी शुक्ल पक्ष की पापाकुशा एकादशी की व्रत कथा। धर्मराज युधिष्ठिर ने विनयपूर्वक पूछा, हे भगवान, संसारिक जीवन में मनुष्य को ताप, कर्म से हमेशा बचना चाहिए, परंतु यदि भूल हो जाए तो क्या करे? क्या ऐसा भी कोई व्रत है जो ऐसे मनुष्य की रक्षा करता है? भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे राजन, अश्विनी माह के शुक्ल पक्ष में जो एकादशी होती है, वह पापाकुशा एकादशी के नाम से प्रसिद्ध है। यह पापों को नाश करने वाली तथा पापों को हरने वाली होने के कारण ही इस एकादशी का नाम पापाकुशा एकादशी रखा गया है। इस दिन साधक को विधि पूर्वक भगवान पद्मनाभ विष्णु की पूजा करनी चाहिए। यह एकादशी मनुष्य को मनवांछित फल प्राप्त कराने वाली है। जो व्यक्ति अज्ञानवश पाप कर लेता है, परंतु प्रतिदिन श्री हरि से अपने अपराधों की क्षमा मांगते हुए उन्हें प्रणाम करते हैं, वे नरक में नहीं जाते। भगवान विष्णु के नाम के कीर्तन मात्र से ही संसार के सब तीर्थों के पुण्यों का फल मिल जाता है। जो व्यक्ति भगवान विष्णु की शरण में जाते हैं, उनको यम यातना नहीं भोगनी पड़ती। जो अज्ञानी विष्णु एवं विष्णु शिव और शिव भक्तों की निंदा करते हैं, वे अवश्य नरक में वास करते हैं। पृथ्वी पर जितने तीर्थ हैं, वहाँ भक्तों को भगवान श्री विष्णु एवं शिव जी को अलग न मानकर सदैव प्रभु का सम्मान पूर्वक पूजन अर्चना करनी चाहिए। पापों पर अंकुश रखने वाली एकादशी जैसे पुण्यदायक कोई भी व्रत नहीं है। पृथ्वी पर जितने देवालय और तीर्थ हैं, जैसे गंगा जी, गया जी, काशी जी, कुरुक्षेत्र और पुष्कर आदि में किए गए स्नान दान की तुलना में अधिक पुण्यवान यह व्रत है। इस व्रत के साथ जागरण करने से मनुष्य भगवान विष्णु की विशेष कृपा का पात्र बन जाता है। हे युधिष्ठिर, व्रत के करने वाले श्रद्धालु व्रती की भावी पीढ़ियां भी पाप पाकुंश एकादशी के पुण्य फल से लाभान्वित होती हैं। हे हे नपोत्तम, बाल्यावस्था, युवावस्था और वृद्धावस्था, इन सभी अवस्थाओं में इस व्रत को करने से व्यक्ति को सदगति प्राप्त होती है। तिल, भूमि, गो, अन्न, जल, छतरी आदि दान करने से मनुष्य को पुण्य फल प्राप्त होता है। तप और दान अपनी शक्ति और सामर्थ्य अनुसार करना चाहिए। धर्मराज युधिष्ठिर ने कहा, है योगेश्वर, मनुष्य पापों से कैसे बचे? भगवान बोले, हे धर्मराज, तुम्हारा यह प्रश्न बहुत लोकोपयोगी और कल्याणकारी है। जब व्यक्ति मन वचन कर्म से विष्णु भगवान की शरण में जाता है तो स्वयं भगवान उसकी रक्षा करते हैं। सभी अमीर गरीब स्त्री पुरुषों को यथाशक्ति स्नान, दान, ध्यान, तप, पूजन, यज्ञ आदि करना चाहिए। यदि कभी पहले भूल हो गई हो तो पापों पर अंकुश रखने वाली इस पापांकुशा एकादशी का विधिपूर्वक व्रत करें। बोलो श्री भगवान विष्णु की जय।